हेलो फ्रेंड्स, क्या आप भी इस टाइप का photo editing करना चाहते हो? तो फ्रेंड्स इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो के जरिए आप इस टाइप का ट्रेन photo editing कैसे करते हो वो सिखाने जा रहा हूँ। फ्रेंड्स इसके लिए आपको चैनल को कर देना सब्सक्राइब। चलिए photo editing को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आप फ्रेंड्स जो भी यहाँ पे background इमेजेस और इमेजेस आपको देने वाला उस इमेज का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हो। चलिए मैंने background को एक सेलेक्ट कर दिया। सिलेक्शन होने के बाद फ्रेंड्स आपका background यहाँ पे इंटरफेस में दिख जाएगा और बॉटम लेयर में यहाँ पे ऑल फोटो का एक ऑप्शन रहेगा, तो ऑल फोटो पे चले जाना। ऑल फोटो पे जाके फ्रेंड्स आपको अपने खुद का फोटो ले लेना है। सो फ्रेंड्स यहाँ से मैंने एक फ़ोटो को ऐड कर दिया। ऐड होने के बाद इसका background हमें इरेज करना है। इरेज करने के लिए कटआउट वाले ऑप्शन पे चले जाना और यहाँ से आपको क्या करना है, अपने बॉडी सरफेस को कुछ स्टेप से सेलेक्ट कर देना है और दोनों पॉइंट को मिला देना। राइट साइड में एक एरो बटन है, वहाँ पे आपको कर देना है क्लिक। फ्रेंड्स यदि आपका एक्स्ट्रा background यहाँ पे कट जाए, यानी जो ऑब्जेक्ट आपका कट जाता है, तो आपको रिस्टोर बटन की सहायता से फोटो को थोड़ा सा जूम कर देना है। तो फ्रेंड्स जूम करने के बाद आपके फोटो के अंदर जो पिक्सल्स है वो आसानी से दिख जाएंगे और photo editing आपका यहाँ पे अच्छे तरीके से हो जाएगा। सो फ्रेंड्स आपको रिस्टोर करते जाना जो भी ऑब्जेक्ट आपका कट चुका है। तो फ्रेंड्स यहाँ से मैंने ऑब्जेक्ट को रिस्टोर कर दिया और यहाँ से आपको सेव बटन पे क्लिक कर देना। सेव बटन पे क्लिक करने के बाद आपका जो फोटो उसको थोड़ा सा स्ट्रेच करके यहाँ पे पटरी के बीच में कुछ स्टेप से लगा देना है। सो फ्रेंड्स यहाँ से मैं फोटो को सेंटर अलाइन करके यहाँ पे लगा दिया। लगा देने के बाद फ्रेंड्स आपको फिर से क्या करना, ऑल फोटो पे चले जाना है। ऑल फोटो पे जाके फ्रेंड्स आपको क्या करना है, ट्रेन वाला पीएनजी आपको फोटो यहाँ पे मिल जाएगा। ट्रेन पीएनजी को लेने के बाद आपको क्या करना है, टॉप में जो लेयर्स है वहाँ पे आपको कर देना है मूव टू डाउन, यानी जो ट्रेन वाला इमेज इस ऑब्जेक्ट के पीछे चला जाएगा। आपको क्या करना है, ट्रेन को थोड़ा सा स्ट्रेच कर देना और आगे की तरफ इसे खिसका देना है। सो मैं इस स्टेप से आपको photo editing यहाँ पे कर देना है। सो ट्रेन को यहाँ मैंने सेंटर लाइन कर दिया और यहाँ से आपको क्या करना है, फिर से ऑल फोटो पे चले जाना है और यहाँ से आपको एक शेडो पीएनजी ले लेना है, क्योंकि जो ऑब्जेक्ट बना हो, जो मॉडल बना हो, उसके नीचे एक शेडो इफेक्ट यहाँ पे एक रिक्वायरमेंट हो जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ से मैं इसका ओपेसिटी भी थोड़ा बहुत कम कर रहा हूँ ताकि इस फोटो के अंदर शेडो इफेक्ट अच्छे तरीके से आपको दिख जाए। इस स्टेप से आपको फिर से ऑल फोटो पे जाना, ऑल फोटो पे जाकर फ्रेंड्स आपको एक क्या करना है, लाइट पीएनजी ले लेना है। लाइट पीएनजी का यूज़ किसी भी फोटो के अंदर सिनेमेटिक इफेक्ट देने के लिए हम करते हैं। सो, यहाँ से आपको background इरेज करने के लिए आपको ब्लेंडिंग ऑप्शन में आपको कर देना है स्क्रीन। स्क्रीन होने के बाद इस फोटो का जो background है वो आपका चला जाएगा और आपको क्या करना है, इसी फोटो को यहाँ पे सेंटर अलाइन भी कर सकते हो, अदरवाइज आपको लेफ्ट अलाइन करके यहाँ पर टॉप में इसे सेट कर देना है। और सेट होने के बाद आपको क्या करना है, राइट साइड में जो चेक बॉक्स का ऑप्शन है यहाँ से इस फोटो को एक्सपोर्ट कर देना है। फ्रेंड्स इस फोटो के अंदर एक और इफेक्ट है, वो इफेक्ट वाला यहाँ पे ऑप्शन आपको दिख रहा है। इफेक्ट टूल पे जाके आपको क्या करना है, H D R, H D R में एफ एक्स और एफ एक्स में कर देना है एच डी आर, जिसकी सहायता से फोटो के अंदर अनशार्प और ओपेसिटी को थोड़ा सा आपको कम कर देना है, क्योंकि फोटो के अंदर एक अच्छे से यहाँ पे ग्लो इफेक्ट आपको देखने को मिल रहा है। तो इस स्टेप से आपका फोटो यहाँ पे एडिटिंग हो जाता है। और फ्रेंड्स इस स्टेप को photo editing सीखने के लिए चैनल को कर दिया सब्सक्राइब। Thank you friends.